हेलो दोस्तों, कैसे हो सभी? एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों, ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से जुड़ सकते हैं। और बाकी जो महत्वपूर्ण बिंदु होंगे इसमें वो मैं आपको इस वीडियो में बता दूंगा। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, पिछली बार इसमें भी उत्तराखंड से भी निकल कुछ लड़के निकले थे और एसएससी जीडी का Form तो अभी नहीं भरा जा रहा, अगर साइट चली गई हो तो आप उसे भर लीजिएगा। बाकी ये भी आपको नहीं छोड़ना है। बाकी आईटीबीपी की भर्ती भी बहुत से लोग देते हैं, उत्तराखंड में सीमा द्वार में होती है भर्ती, और खैर अभी तो आई नहीं है। और इसके अलावा जो सीआईएसएफ का हुआ था पिछली बार हरिद्वार में हुआ था वो, और 2019 में उसका फिजिकल हुआ था जुलाई में, और लेकिन अभी भी उसका रिटर्न एग्जाम नहीं हुआ है। जिन जिन लोगों का है अभी रिटर्न बचा हुआ है उसका, तो आप कमेंट करके बता दीजिएगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ पर एसएसबी भर्ती के बारे में। तो name of the post head constable ministerial. दोस्तों ये बिल्कुल मज़े की जॉब है और सिर्फ आपको ऑफिस में ही बैठे रहना होता है इसमें, और कहीं कुछ नहीं, मतलब बेहद अच्छी जॉब है आपके लिए। तो जनरल के लिए जो है सैंतालीस पोस्टें हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए ग्यारह हैं। अब ईडब्ल्यूएस हर जगह होता है। और ओबीसी के लिए छब्बीस पोस्टें हैं, एससी के लिए इक्कीस हैं, एसटी के लिए दस हैं, और टोटल एक सौ पंद्रह पोस्टें हैं। और बाकी कुछ एक्स सर्विसमैन के लिए भी हैं इसमें। हेड कांस्टेबल है, सैलरी यहाँ पर दी हुई है पच्चीस पाँच सौ से इक्यासी एक सौ तक, और चार लेवल की सैलरी है। उत्तराखंड में जो बीडीओ लेवल की जॉब है उस लेवल की इसमें सैलरी मिलेगी। चाहे आप सीआईएसएफ में हेड कांस्टेबल में जाइए, चाहे आईटीबीपी, चाहे सीआरपीएफ, चाहे कहीं जाइए, तो हर जगह आपको यही मिलता है और ये सैलरी आपकी लगभग सैंतीस हज़ार तक बन जाती है। अब बात करें दोस्तों जो एज लिमिट है अठारह से पच्चीस तक अगर आपकी आयु सीमा है तो इस इसके बीच में तब आप इसके लिए आवेदन कर पाएंगे अठारह से पच्चीस तक। और ट्वेल्थ पास आपको इसमें होना है। और बाकी जो इंग्लिश टाइपिंग होगी, इंग्लिश या हिंदी में से आप किसमें भी दे सकते हैं। इंग्लिश टाइपिंग पैंतीस वर्ड पर मिनट, और उसके अलावा यहाँ पर हिंदी है, हिंदी में तीस वर्ड ये पर मिनट ये आपका होना चाहिए। ये आपका बाद में होगा जब एग्ज़ाम निकल जाएगा, फिजिकल निकल जाएगा, पहले फिजिकल फिर एग्ज़ाम, फिर उसके बाद ये अंत में ये होता है। और एस सी एस टी के लिए पाँच ईयर की छूट है इसमें, और यानी कि वो पच्चीस साल तक है तो तीस साल तक भर पाएंगे। ओ बी सी के लिए तीन ईयर की है, और एक्स सर्विस मैन के लिए भी तीन ईयर की छूट है इसमें। और ओबीसी वाले जैसे अट्ठाईस साल तक इसमें भर पाएंगे। और बाकी यहाँ पर जनरल जम्मू ये सब यहाँ पर दिया हुआ है अलग अलग कैटेगरी से। अब बात कर लेते हैं जो कुछ महत्वपूर्ण बिंदु है उनके बारे में। बाकी आप Form ज़रूर भर लीजिएगा इसका। जब आप Form भरने जाएंगे तो दोस्तों यहाँ पर सौ रुपये आपके जो चालान लगेगा, और बाकी जहाँ पर साइट दी हुई है W W dot S S B recruitment R E C T dot G O V dot in पर आपको जाना है। आप यहाँ से आसानी से इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। Post head constable minister, candidate name, father's name और mother's name, date of birth, gender, nationality, religion और मैरिटल स्टेटस ये भी सब आपको डालना है, कैटेगरी जो है ये सब कुछ, वो तो खैर Form जब आप भरेंगे आधार नंबर और बाकी ये आप ध्यान रखना कि कुछ भी चीज़ आप गलत ना डालें, जैसे ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर, कुछ भी चीज़ें, आधार कार्ड कई बार होता है माता पिता का नाम गलत डाल दिया, तो ऐसा आप बिल्कुल ना करें। सब कुछ एक एक कदम फूक फूक कर भरिएगा और कोई भी गलती इसमें बिल्कुल मत करेगा। और मोड, पेमेंट मोड आप ऑनलाइन ये सब होगा। अगला यहाँ पर देख लेते हैं, the admit card can be download from the SSB recruitment. पहले इसका दोस्तों आपका फिजिकल होगा, पीएचटी पीटी होगा और उसके बाद आपका रिटन एग्जाम होगा, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, फिर ये सब आपका जो एग्जाम है। पहले आपका इसमें फिजिकल होता है, पिछली बार भी फिजिकल ही हुआ था, इस बार भी फिजिकल ही है। और फिजिकल में आपकी 1.6 किलोमीटर रेस होगी और आपके पैरों में इसमें चिप बांधी जाएगी और फील्ड में आपको दौड़ाया जाएगा। बिल्कुल आसान है, आर्मी के मुकाबले बेहद आसान है, सभी लड़के निकल जाते हैं। महिलाओं के लिए भी ये वैकेंसी है, 800 मीटर चार मिनट में महिलाओं को दौड़ना होगा। और बाकी जो लड़के आर्मी में जाते आए हैं उनके लिए दौड़ कुछ भी नहीं है। बाकी इतना माना कि आप दोस्तों आर्मी में आपका नहीं हो पाया, लेकिन आपने मेहनत तो की हुई है, तो यहाँ आपको इसका अगर आप जाएंगे तो निश्चित रूप से आप यहाँ अंदर हो जाएंगे। और बाकी रिटर्न के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। और हाइट यहाँ पर एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर है, फीमेल के लिए एक सौ पचपन है। बाकी लड़कों के लिए जो छाती होती है सतहत्तर और पाँच फुला के, बाकी महिलाओं के लिए छाती है सब कुछ नहीं। और आगे देख लेते हैं, तो खैर आपको छाती का पता ही है, इतनी बार भर्ती, ऐसा तो है नहीं कि कोई भी लड़का भर्ती में नहीं गया होगा, और भर्ती में सभी लोग गए हैं, आर्मी की देखी हुई है। तो हालांकि कई लोगों की दौड़ नहीं निकली होगी, पर लेकिन तैयारी तो लगभग हर किसी ने जोश से की होगी। रिटन एग्ज़ाम, और यहाँ पर देख लेते हैं रिटन एग्ज़ाम के बारे में, कॉमन इंटरेस्ट टेस्ट और टू आवर यानी दो घंटे की आपकी परीक्षा होगी। सौ क्वेश्चन यहाँ पर आएंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन और जनरल नॉलेज, मैथमेटिक्स, रीजनिंग या इंग्लिश या हिंदी में से कोई एक चीज़ आप कर पाएंगे। अगर आपको इंग्लिश आती है तो इंग्लिश वाला करिएगा, बाकी हिंदी आती है तो हिंदी वाला, बाकी दोनों नहीं करना है, फिर आपको दिशा दिक्कत हो सकती है। पचास प्रतिशत आपको अंक लाने होंगे general, E W S, O B C, ex serviceman, लेकिन पचास प्रतिशत अंक लाने से आपका चयन नहीं हो जाता है, आपको पिचासी प्लस इसमें लाने होंगे। और बाकी अस्सी में भी हो जाता है, अलग अलग कैटेगरी कभी कई बार छिहत्तर प्लस भी हो जाता है, लेकिन मेरिट पर बात रहती है। और पैंतीस पैंतालीस प्रतिशत एस सी और एस टी के लिए है। और बाकी उसके बाद ये सब फ़ोन नंबर पर आपका जब आप Form भरेंगे सब कुछ अपडेट आता रहेगा कि कब क्या है कब क्या करके, सब उस हिसाब से आपको जाना होता है। स्किल टेस्ट टाइपिंग ये पंद्रह मिनट की आपकी रहेगी, डॉक्यूमेंट ये सब आपका वहाँ पर देखा जाएगा। और मेडिकल भी इसमें होता है, अंत में होगा, अच्छा जब सब कुछ हो जाएगा फिर अंत में इसका मेडिकल होगा, फिर उसके बाद आएगा फाइनल रिजल्ट। तो इस तरह से होगा। बाकी आप लोग Form ज़रूर भरेगा, S S C G D भी ज़रूर भरेगा। एस एस बी है दोस्तों, कुछ ना कुछ लोग तो ज़रूर इसमें निकलते हैं, बाकी पोस्ट कम है ऐसा बिल्कुल नहीं सोचना है। बस सिर्फ आप एक पोस्ट आपके लिए इसमें काफ़ी है, बाकी तैयारी करते रहे। बाकी और भी एसएसबी में आती आई आ गई है, और इसके अलावा सीआईएसएफ में आती है। सीआईएसएफ में तो खैर चार सौ बत्तीस या कितने पोस्ट पर दोस्तों जुलाई 2019 में फ़िज़िकल हो गया था, लेकिन अभी भी उसका रिटर्न एग्ज़ाम नहीं हुआ है। तो अब देखने वाली बात होगी कि रिटर्न उसका कब तक होता है। और बाकी सीआरपीएफ में भी आती है आईटीबीपी में आती है तो इस तरह की हर दो दो साल में इस तरह की वैकेंसी आती रहती है हेड कांस्टेबल के लिए। और काफ़ी अच्छी जॉब होती है, कंप्यूटर पर ही आपको अपने सब कुछ काम करना होता है और पूरा जीवन भर आपको जब तक आप रिटायर नहीं हो जाते कंप्यूटर पर इसको रहना होता है। तो काफ़ी अच्छी जॉब है। तो ये थी आज की जानकारी। बाकी अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी मिलते हैं दोस्तों बहुत जल्दी। Thank you friend, thank you so much.